आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस खबर ने मुझे बहुत ज़्यादा दुखी किया और इसीलिए मुझे लगता है ये हर किसी को समझना चाहिए और मालूम होना चाहिए। कास्टिज्म की क्या आज रेलेवेंस है? है, बहुत ज़्यादा है। हो सकता है बड़े शहरों में ना हो, लेकिन गांव में 70% भारत गांव में ही रहता है और कुछ जगह पे आज भी आप कास्टिज्म देख सकते हैं। और ये बिल्कुल भी सही नहीं है क्योंकि हमारा संविधान में फंडामेंटल राइट्स में एबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, डिस्क्रिमिनेशन की कोई जगह नहीं है, लेकिन ये हुआ है। अब देखिए, मैं पूरे भारत के मंदिरों में जाता ही रहता हूँ, लगभग लगभग सारे मंदिर में गया ही हूँ, सारे ज्योतिर्लिंग से लेकर सब। ये जो घटना हुई है इसने मुझे पर्टिकुलरली बहुत ज़्यादा दुखी किया है। देखिए, मैं चाणक्य नीति पढ़ रहा हूँ और चाणक्य ये चीज़ बताते हैं, चाणक्य बार बार अपने में ब्राह्मण का यूज करते हैं, बट ब्राह्मण कास्ट के पर्पज से नहीं बताते। वो ब्राह्मण जो है, जो ज्ञानी है, है ना। और चाणक्य हमेशा कहते हैं कि जिसके दिल में प्यार है, जो दयावान है, उसको कोई मंदिर जाने की जरूरत नहीं है, उसको सिर्फ प्यार ही काफी है मोक्ष के लिए। बताऊंगा मैं स्पिरिचुअल विजडम और कैसे दुनिया को जीते, ये सारे वर्सेस 600-700 के करीब, 300 रुपए का कोर्स है, आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, नीति 70 कूपन कोड यूज करिए। तो जब चाणक्य नहीं, महान थिंकर ने ही इस बात को नकारा है, तो हम कौन होते हैं? अब यहां पे बात क्या है, मुद्दा क्या है? मुद्दा यह है कि एक मंदिर हनाकरे गांव, मंड्या डिस्ट्रिक्ट, 100 किलोमीटर है बैंगलोर से, यहां पे एक बहुत ही फेमस मंदिर है, ठीक है, भैरेश्वरा स्वामी मंदिर, काल भैरव। मैं खुद भी पूजा करता हूं। ओम ह्रीम बटुकाय आद्युत धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीम, बीज मंत्र। भैरव, काल भैरव प्रोटेक्ट करते हैं, प्रोटेक्टर है वो, जिनके ऊपर कृपा हो जाती है उसकी जिंदगी पार। लेकिन आप ये समझिए कि यहां हुआ क्या कि हनाकरे गांव में ऐसे टेंशन क्रिएट हुआ है क्योंकि यहां पे एक दलित जो है वो इस मंदिर में चला गया। अब ग्रुप ऑफ विलेजर्स एक्चुअली क्या है कि ये जो Kalabhairaveshwara Swamy मंदिर है, उत्सव मूर्ति जो यहाँ पे है, जो कि फेस्टिवल्स में आपको पता है कि जो साउथ में फेस्टिवल होते हैं, पूरी की पूरी रथ यात्रा से लेकर बहुत कुछ होता है, जो एक डेटी को मूव किया जाता है, पूरी उत्सव मूर्ति ही हटा दी। क्यों? सिक्योर एरिया में, टेम्पल ग्राउंड में, दूसरे चैम्बर में ले गए। और ऐसी रिपोर्ट्स हैं, ये कहा जा रहा है, देखिए जो न्यूज़ ने कवर किया वो मैं बता रहा हूं कि दलित अंदर गए और यहां पे दर्शन किए तो कुछ गांव वाले गुस्सा हो गए। अब ये परमिशन जो है ये ऑलरेडी स्टेट एंडाउमेंट डिपार्टमेंट ने दे दी थी। सरकारी ऑफिशियल्स, पुलिस ऑफिसर्स ने बहुत लंबे समय तक बातचीत की। तेरह किलोमीटर, तेरह किलोमीटर हनाकरे जो कि मंड्या से तेरह किलोमीटर की दूरी पे है, यहाँ जो गांव है, कि ये बहुत लंबा समय से डिस्प्यूट चला आ रहा है कि जो दलित है वो मंदिर में नहीं आ सकते। हजारों साल पुरानी प्रथा है ये, ये मंदिर बहुत पुराना है और सदियों से ये रोक है, तो इसीलिए हम नहीं कर सकते। लेकिन ये तो आधुनिक भारत है भाई, सदियों पहले हम हजारों किलोमीटर की यात्रा पैदल तय करते थे क्योंकि गाड़ी नहीं थी, तो क्या आज भी हम वही करें? हजारों साल पहले हमारे पास मोबाइल नहीं था तो हम आज भी वही करें। हमारा अटायर अलग था, आज आप वैसा अटायर पहनेंगे, ऐसे कपड़े पहन के निकल जाएंगे, लोग हंसेंगे आपके ऊपर। हम लड़ने जाते थे तो तलवार लेके जाते थे, हम आज भी यही करें? नहीं ना। सारी चीजें, अच्छी चीजें तो आपने अपना ली, लेकिन बुरी चीजों को क्यों नहीं छोड़ रहे हो? यह बहुत ही शर्मसार घटने वाली, करने वाली घटना का ऐसा हुआ है। अब यहां पे बता रहे हैं कि सेपरेट टेंपल दिया है Dalits को, है ना, अलग ही मंदिर हमने उनको बना दिया है। और जैसा कि बता रहे हैं कि बहुत लंबे समय से हम इस मंदिर को पूज रहे हैं, सेपरेट टेंपल ऑलरेडी Dalits के लिए बनाया हुआ है, ट्रेडिशन है हमारा, हमने पैसा दिया है टेंपल के रिनोवेशन के लिए। और यहां भी कांग्रेस एमएलए जो एम श्रीनिवास है, तो ये रीजन है कि हम इनको नहीं आने दे सकते। ये बहुत ही गलत है, ये छुआछूत और ये सब जो हो रहा है। अब दलित गए तो मूर्ति ही हटा दी, है ना। यहां जो चीजें हुई हैं, अगर आप देखो, साउथ के मंदिर स्टेट कंट्रोल में आते हैं। आपको पता है कि साउथ वैसे पूरे इंडिया के ही मंदिर, और ये एक मूवमेंट भी चला है कि स्टेट का कंट्रोल हटाए और मंदिरों को दे। लेकिन दोस्तों अगर ऐसी घटनाएं होंगी तो क्या आपको लगता है ये ठीक है? अब यहां पे बहुत सारे लोग ये तर्क देंगे कि नहीं, मंदिर का डिजाइन ऐसा है वैसा है। भाई देखिए, आप वेदांत को पढ़िए, आप भागवत गीता को पढ़िए, आप चाणक्य को पढ़िए, आप किसी भी महान थिंकर को पढ़िए, संतों को पढ़िए, उन्होंने हमेशा एक चीज पे वो सहमत रहे हैं कि इंसान की सर्विस। चाणक्य अपनी पूरी चाणक्य नीति में ही कहते हैं, मैं कोर्स जो बना रहा हूं उसमें बताऊंगा कि इंसान की सर्विस से बड़ा कोई चीज नहीं। अगर आप ह्यूमन सर्विस कर रहे हैं, अगर आप दूसरों के लिए भलाई का काम कर रहे हैं ना, तो इससे महान चीज कोई नहीं है। लेकिन जब एक को ऐसे छोटा समझा जाएगा तो फिर ये कैसे काम हो पाएगा? ठीक है, इस तरीके की कुरीतियां अगर आज भी चलेंगी तो फिर वो मंदिर ही कैसा? भगवान तो भेदभाव करता नहीं, भगवान ने तो सबको बनाया है, इंसानों ने डिवीजन क्रिएट किया। तो क्या आपको लगता है कि आप ऐसा भेदभाव कर रहे हो? ऐसी अगर चीजें आपके दिमाग में है तो भगवान आपको आशीर्वाद देगा? बिल्कुल भी नहीं। ऐसे लोग भगवान के उपासक तो हो नहीं सकते।
अगर आप इस तरीके से किस कोई चला गया, कोई इंसान चला गया, तो बस आप ये काम कर रहे हो, तो फिर भूल जाइए कि भगवान आपको आशीर्वाद देगा, है ना? क्योंकि ये तो भगवान की नजर में क्राइम हो गया, ये तो गुनाह है। अब उसके बाद वही है कि जब ये पूरा कंट्रोल, जैसे भाई यहां पे बोला गया कि जो स्ट्रक्चर था वो नया बनाया, श्राइन जो है वो रिलीजियस एंडाउमेंट डिपार्टमेंट मतलब सरकार के अंडर आ गई, तो Dalits जो हैं वो मंदिर में आने लगे। लेकिन क्या ही दिक्कत है भाई, ये कितनी अच्छी बात है। मंदिर जो है, मंदिर का काम ही पूरे भारत को जोड़ना है, ना कि तोड़ना है। आदि शंकराचार्य इतने महान थिंकर, भक्ति मूवमेंट की शुरुआत करने वाले, उनको पता था आगे जाके, क्योंकि हम बहुत सारी भाषाएं हैं, अलग तरीके से रहते हैं, तो प्रॉब्लम होगी, हर सौ किलोमीटर पे कल्चर बदल जाता है। तो जोड़ने के लिए पूरे भारत में मंदिर बना दिए, है ना, चारों मठ की स्थापना कर दी। आज भी अगर आप छोटा चारधाम में देखो तो साउथ के पुजारी वहां पे आपको मिलेंगे। ये हालात है। वाराणसी में आपको बहुत सारे साउथ इंडियंस मिल जाएंगे। यहां तक कि यह समझिए कि भगवान राम को पूछते हो और राम की, राम कहां से है? अयोध्या से, अयोध्या यूपी में। तो ये पूरे भारत यूनाइट है, पूरा भारत धर्म की वजह से, और मंदिर इसको जोड़ते हैं। और अगर मंदिर ऐसा तोड़ने वाला काम कर रहे हैं तो ये तो बहुत ही गलत है, जो भी मंदिर ऐसा कर रहा है। तो यहां पे बता रहे कुछ, और ये हर किसी मंदिर में जाना हर कोई जा सकता है, इसमें भेदभाव करने की जरूरत नहीं है। और देखिए, मैं पूरे भारत घूमा हूं, मतलब हर जगह हर मंदिर गया हूं, तो मैंने ये देखा ऐसा होता नहीं है कहीं पे। 99.9% सबसे जो कहते हैं ना कि सबसे बाहें फैलाने वाला जो धर्म वो हमारा ही है, ठीक है। और इसमें हर कोई आता है, हर कोई दर्शन करता है, लेकिन कुछ चीजें जो हुई हैं, ठीक है, कुछ जगह पे ये एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि ये ऐसा करना ये बिल्कुल ही, और मेरे ख्याल में सरकार को इनके ऊपर कार्रवाई भी करनी चाहिए अगर ऐसा हुआ है, क्योंकि ये कानून के खिलाफ है और ये सर, अ, हमारे संविधान के खिलाफ भी है। तो बता रहे हैं कि ठीक है, इनको मंदिर रखने तो कुछ लोगों ने ऐसा बोला और हम अपने साथ भगवान ले जाएंगे। भगवान आपके साथ कभी नहीं आ सकते अगर आप इस तरीके की हरकत कर रहे हैं। कुछ लोग बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए कि दलित की एंट्री कैसे हो सकती है। तो इस तरीके से भगवान कभी हो ही नहीं सकते इस ऐसे लोगों के साथ जिनकी थिंकिंग ऐसी है। तो बड़ा दुख हुआ मुझे देख के, और आधुनिक भारत में ये सब देख के बड़ा दुख होता है। कहीं पे ख-, खबर आती है कि किसी दलित को पेड़ से बांध, बांध के पीट दिया, कहीं पे कुछ खबर आती है, एक खबर आ रही थी कि भाई गांव में बारात निकली उसको पीट दिया। ये सब क्या हो रहा है? ये यहाँ लॉ एंड ऑर्डर है, होना चाहिए, बहुत ज्यादा जरूरी है कि भारत लॉ एंड ऑर्डर से चले, है ना, क्योंकि भारत के लिए गीता, कुरान, बाइबल सब हमारा संविधान है।
और इंसान ऐसे ही है ना कि ओशो कहते थे कि सब एक दूसरे से लड़ते मरते रहते हैं, लेकिन भाई तुम इंसान भगवान नहीं सबको बनाया है और इंसान ने डिवीजन क्रिएट किया, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये लेक्चर था, तो आई होप आपको, आप बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कि आपका क्या इस पे व्यू है। आप ऐसा कोई भी नफरती कमेंट करेंगे तो मैं हटा दूंगा, ठीक है, लेकिन it is what it is. और मेरे ख्याल में ये चीज़ें हटनी चाहिए। हर कोई मंदिर में जा सकता है, हर कोई मंदिर में पूजा कर सकता है, ये उनका अधिकार है। Thank you so much.